दोस्तों, हमने तो बहुत सारी प्रेम कहानी देखी है। कुछ प्रेम कहानियों का जो है दी एंड हो जाता है, लेकिन कुछ प्रेम कहानियाँ बहुत ही अमर हो जाती हैं। ऐसी ही एक प्रेम कहानी रही है Nandish Sandhu और Rashmi Desai की। आइए जानते हैं कि आखिरकार ऐसी कौन सी कमी रह गई थी जिसके चलते चार साल में ही दोनों हो गए अलग, यानी कि चार साल के भीतर हो गया दोनों का डिवोर्स। क्या रही डिवोर्स की वजह, कौन गलत था कौन सही था? आइए जानते हैं कि आखिरकार क्यों छलका Rashmi Desai का दर्द तलाक को लेके। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं काजल सिंह और आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने channel A B V entertainments में। वेल दोस्तों, Rashmi Desai हम सभी जानते हैं कि टेलीविज़न इंडस्ट्री की बहुत ही पॉपुलर एक्ट्रेस है। Rashmi Desai ने अपना करियर जो है मॉडलिंग से शुरू किया था। धीरे धीरे कर कर वो एक्टिंग लाइन में आई और उन्हें कलर्स पे मोस्ट पॉपुलर शो मिला उतरन। इसी शो के दौरान उनको उनका लाइफ पार्टनर भी मिला Nandish Sandhu. जी हाँ, Nandish Sandhu जो है Rashmi Desai को पिछले पाँच साल से डेट कर रहे थे। फिर बाद में धीरे धीरे दोनों ने अपने प्यार को जो है शादी के बंधन में बंधाया और दोनों शादी कर बैठे। सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन अचानक से दो हज़ार पंद्रह में एक खबर आई कि Rashmi Desai Nandish से अलग होने जा रही हैं। इसके बाद उनके जितने भी फैंस थे सब जो है सोच में पड़ गए कि आखिरकार इन दोनों के बीच में ऐसा क्या हुआ जिसके चलते इन दोनों की राहें अलग होने जा रही है। दो हज़ार पंद्रह में ये दोनों ने डिवोर्स ले लिया। अब इसके पीछे की क्या वजह है, क्या कहानी है, ये तो कई बार Rashmi Desai और Nandish Sandhu बोलते हुए बयां करते हुए नजर आए। ये दोनों एक दूसरे पे आरोप लगाते हुए नजर आए कि ये दोनों रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं अटक गए थे और इसकी वजह थी रश्मि और नंदीश। वेल, जब Rashmi Desai से पूछा गया कि उन्होंने नंदीश से डिवोर्स क्यों लिया, इस पर Rashmi Desai ने बताया कि नंदीश उन्हें करियर में आगे नहीं बढ़ने दे रहे थे, उन्हें जो है काम में उलझा रहे थे, घर के कामों में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व कर रहे थे और उनको टॉर्चर किया करते थे, उनका फ़ोन चेक किया करते थे, उन पर रोक टोक किया करते थे और उनके करियर को कहीं ना कहीं ख़त्म करने की कोशिश कर रहे थे। वेल, वहीं पे नंदीश का कहना था कि Rashmi Desai जो है उन पे काफ़ी शक करती थी। नंदीश कहाँ जा रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं, किससे मिलने गए थे, क्या बातें हुई थी वगैरह वगैरह। बहुत सारे पर्सनल मैटर्स में Rashmi Desai इंटरफेयर करने लगी थी, जिससे नंदीश बहुत परेशान हो गए थे, फ्रस्ट्रेट हो गए थे। नंदीश ने अपने रिश्ते को संभालने के लिए पूरी कोशिश की थी, उन्हें और एक मौका भी दिया था, लेकिन Rashmi Desai का ये कहना है कि अगर नंदीश ने एक और मौका दिया होता तो शायद हमारा कभी डिवोर्स ही ना हुआ होता। आज इन दोनों की राहें अलग हो गई है। नंदीश के बाद नंदीश के साथ डिवोर्स के बाद Rashmi Desai की लव अफेयर की चर्चाएं बहुत बार सामने आई थी, कभी सिद्धार्थ शुक्ला के साथ तो कभी अरहान खान के साथ, लेकिन एक भी लव अफेयर जो है उनका सक्सेस नहीं रहा।
वेल, अब इसमें किसकी गलती है, क्या गलती थी, ये तो हम नहीं जानते हैं, लेकिन अगर आज Rashmi Desai और नंदिश साथ होते तो शायद Rashmi Desai अपने करियर में इतना आगे ना आ पाती, ऐसा कहना है Rashmi Desai का। वेल दोस्तों, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए आपको क्या लगता है रश्मि और नंदिश के अलग होने में किसकी गलती रही होगी। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए, ताकि जितनी भी लेटेस्ट अपडेट है मैं आप तक सबसे पहले पहुंचाती रहूंगी। और अगर आप ये वीडियो Facebook पे देख रहे हो तो हमारे पेज को लाइक एंड फॉलो करें। Thank you so much for watching my video.